नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल जीवन जीने की कला में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। सोचिए कभी आप सोए हुए हों और बगल से तेज़ तेज़ खर्राटे आएँ, या फिर आपको भी हो सकता है कि ये समस्या हो खर्राटे आने की, तो इसका कारण क्या होता है इसे जानते हैं और इसके लक्षण क्या होते हैं, साथ ही साथ इन्हें कम करने के लिए क्या घरेलू उपाय अपना सकते हैं आप, जिससे कि आपकी ये समस्या जड़ से समाप्त हो जाए। पूर्णतः इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे, तो अंत तक बने रहिए। सबसे पहले समझते हैं खर्राटे क्यों आते हैं। जब नाक से सांस लेते हैं तब आपकी नाक के अंदर मौजूद टिश्यू बढ़ने लगते हैं, जिसके कारण मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं, जिससे सांस लेने में दिक्कत होती है और सांस सामान्य रूप से नहीं आती है, जिसके बाद खर्राटा आने लगता है। बंद मुंह से खर्राटे लेना जीभ की संरचना में समस्या का संकेत है। वहीं खुले मुंह से खर्राटे लेने का संबंध गले के टिश्यूज से होता है। खर्राटों को लेकर के लोगों का मानना है कि जब कोई व्यक्ति ज़्यादा थक जाता है तो उसे खर्राटे आने लगते हैं, जो उसके साथ सोने वाले के लिए बहुत बड़ी परेशानी की वजह बन जाता है। तो खर्राटे तेज़ी से आ रहा है तो उसे कम कैसे करें, इस बारे में भी हम सभी जानेंगे। सबसे पहले इसके कारण को जानते हैं। अगर आप किसी नशीले पदार्थ का सेवन करते हैं तो खर्राटा आ सकता है। रात के समय अधिक भोजन करते हैं तो भी ये समस्या होती है। नाक में सूजन हो तो ये समस्या होती है। धूम्रपान की आदत है तो ये समस्या होती है। अधिक उम्र हो गई है तो भी ये समस्या होती है। ज़्यादा मोटे हो गए हैं तो भी ये समस्या होती है। नाक की हड्डी अगर आपकी तिरछी हो गई है तो भी ये समस्या होती है और पीठ के बल सोएंगे तो भी ये समस्या होती है कई बार। अब तेज खर्राटों को कम करने के लिए क्या उपाय अपनाएं? खूब पानी पिएं। खर्राटे आने की वजह शरीर में पानी की कमी भी हो सकती है, क्योंकि जब शरीर में पानी की कमी होती है तो नाक के रास्ते की नमी सूख जाती है, जिसकी वजह से कई लोग खर्राटे लेने लगते हैं। तो पानी की पर्याप्त मात्रा बॉडी को आवश्यक होती है, आप जरूर लीजिए। इसके अलावा पुदीने का तेल, जी हाँ, पुदीने का प्रयोग अक्सर हम धनिए की चटनी के साथ करते हैं, लेकिन ये आपको शायद ही मालूम होगा कि पुदीने का तेल खर्राटे कम करने के लिए भी प्रयोग में लाया जाता है। इसे आप एक गिलास पानी में दो से तीन बूंद डाल लीजिए और इस पानी से गरारे कीजिए, या आप सोते समय इसके तेल को अपनी नाक पर लगा लीजिए, इससे भी आपको काफ़ी मदद मिलेगी, खर्राटे कम हो जाएंगे। इसके अलावा अपना वजन कम करें। जिन लोगों का वजन बढ़ा हुआ है और इस वजह से खर्राटे आ रहे हैं तो सिंपल सी बात है कि आप अपनी आदत बदलिए और वजन कम कीजिए। जब गले से ज़्यादा वसायुक्त कोशिकाएं बढ़ जाएंगी तो गले में सिकुड़न आ जाएगी और इसकी वजह से तेज खर्राटे आना बहुत लाजमी है, इसीलिए वजन को बढ़ने मत दीजिए अत्यधिक। इसके अलावा गर्म पानी से भाप लीजिए। जी हाँ, जिन लोगों को खर्राटे आते हैं उन्हें गर्म पानी से भाप लेना चाहिए, स्टीम लेना चाहिए। ऐसा करने से आपकी नाक की नली में जमी हुई गंदगी साफ हो जाती है और आपके खर्राटे की समस्या धीरे धीरे दूर हो जाती है। इसके अलावा घी, अपने खर्राटे कम करने का सबसे आसान उपाय है घी। जी हाँ, घी को हल्का गर्म कर लीजिए और उसके बाद उसे सोने से पहले अपनी दोनों नाक के छेद में एक एक बूंद करके डाल लीजिए और सुबह उठने के बाद भी ऐसा ही कीजिए, इससे आपके खर्राटे कम होने लगेंगे। इसके अलावा धूम्रपान को ना बोल दें। जी हाँ, धूम्रपान नहीं करना है आपको। ये आपके सांस लेने वाली नली में सिकुड़न पैदा करता है, जिसकी वजह से खर्राटे आते हैं और सांस लेने में भी दिक्कत होती है। इसके अलावा एक करवट सोएं, पेट के बल सोना, ये भी खर्राटे आने का एक कारण बनता है। इसलिए आप यही कोशिश करें कि रात में जब भी सोएं एक तरफ करवट लेकर के सोएं, बाईं करवट सोएं, पीठ के बल सोएं, बाईं करवट सोएं, यानी कि पोस्चर बदलते भी रहें, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको बाईं करवट और पीठ के बल ही सोना चाहिए। पीठ के बल सोने में थोड़ा ये समस्या होती है कि अगर छः इंच का आपने तकिया कम से कम नहीं लिया है, उससे ज़्यादा या कम लिया है तो खर्राटे आने की समस्या होती है, लेकिन बाईं करवट बेस्ट होता है। इसके अलावा इलायची, जी हाँ, यदि आप अपने खर्राटे कम करना चाहते हैं तो इलायची का प्रयोग करें। सोने के पहले एक गिलास पानी में इलायची का थोड़ा सा पाउडर डाल लीजिए और उसके बाद उसे पी लीजिए। इसे रोजाना कीजिए, आपके खर्राटे आने की समस्या इससे दूर होगी। खर्राटे आना अच्छी बात नहीं है क्योंकि इसकी वजह से अन्य लोगों को भी परेशानी होती है और एक आंकड़े की माने तो पैंतालीस प्रतिशत लोग कभी-कभी खर्राटे लेते हैं, जबकि पच्चीस प्रतिशत लोग हमेशा और बहुत तेज खर्राटे लेते हैं। यदि आपको भी अपने पार्टनर के खर्राटों से परेशानी होती है तो आप ये तरीके अपना सकते हैं और इससे राहत पा सकते हैं। फिलहाल आज की ये वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम आप सभी के लिए नई वीडियो लेकर के आते रहते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल हैं तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।